इसे के साथ एक कॉलर है, राज सेथी, जैपुर से हमें कॉल किया है, उनसे बातचीत करते हैं, स्वागत है कायकरम में सवाल कीजे हलो हलो जी, स्वागत है कायकरम में सवाल कीजे एशे हैं मेरे ना क्या मेरे गत्या का रोग है जोडों में डर्द बहुत रहता है और मेरे हाथों की उंगलियां और लेके नीचे पैरों तक बहुत ही मतलब की ऐसे सुन वो हो जाते हैं तेड़े भी हो रहे हैं और मतलब की हडियों में इतना जर्ज रहता है, मुझे पूरी राद नीम नहीं आती। आपकी अभी कितनी उमर हैं और कितने दिन से ये रोग हैं ? मेरी उमर जो है, मेरी उमर इसवकर 75 है। ठीके, रोग कितने दिन से हैं ? काफी दिन हो वे हैं और मेरे मतलब कि कई बिमारिया है एक तो मेरे गैस भी बहुत बनती है एक मेरे मतलब कि इंचिंग भी होती है और मतलब कि यह ज्यादा तर मेरे यह हड़ियों में यह सुन हो जाते हैं और इतना हड़ियों में दर्द रहते हैं मतलब में हाथ बारी पटक आपका ठीक भी हो सकता है अगर आप हमारी बात पर तवज्ज दें हमारी बात गोर से सुनें चाहे तो लिख लें चाहे तो रिकॉर्ड कर लें जिस तरह से मैं कह रहा हूं उसी तरह से आप नसका इस्तेमाल करें देखे आप 80 पिलस हैं और बहुत ही सम्मानिय हैं हमारे लिए अलसी आप जानती होंगी अलसी क्या होती है किचन में भी रखते हैं लोग अलसी एक पाच्छे सो ग्राम अलसी ले लीजे उसको हलका सा भून कर और पॉडर बना ले अब ये तो अलग रखी पॉडर और एक गौन आता है गौन सिया शाद आप बड़ी उमर वाली हैं तो आ ये मिलता बहुत मुश्किल से आपके जमाने में असली मिलता हो आजकर नकली भी मिल जाता है एक काला गौन जो बहुत ही काम्याब है जोडों के दर्द में गठिया में खास तो पर तो ये सो दो सो गिराम खरीद लीजे इसको भी रो मेटल खरीदना है और इसको अलग रख सुबह नाश्टा करने के बाद एक चम्मच अलसी पाउडर लें और ऐसे दो चुटकी में जितना गौन सिया यानि काला गौन दा है ये असली रेना कड़वा होता बहुत जैदा इसको आप खाएं और गरम पानी पीएं दिन में पांच बार गरम पानी पीएं और दो बार ये खाना खाने के बाद इस्तेमाल करें लगातार करें अगर दस परसेंट भी फाइदा एक महीने में हो तो एक साल लगेगा बिस परसेंट हुआ तो पांच महीने लगेंगे लेकिन ये इस रोप के लिए गठीया खास्तों पर इसमें फाइदा होना मुम्किन है